rope hero उस चुड़ैल से ना यार थोड़ा बच के रहना, वो चुड़ैल बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है, वो तुझे मार भी सकती है।
टिप्सन यार मैं बहुत ज़्यादा बहादुर हूँ, मैं उस चुड़ैल वगैरह से नहीं डरता यार। देख मैं आज तेरी वो बुक वापस लेके ही आऊँगा। तो गाइज आज हम लोग जा रहे हैं टिप्सन के पुराने वाले घर पे, जहाँ पे टिप्सन भाई बहुत पहले रहता था। लेकिन गाइज उस घर के अंदर ना बहुत ज़्यादा भूत आ गए थे, जिसमें से सारे के सारे भूत तो भाग गए थे, लेकिन उस घर के अंदर अभी भी एक चुड़ैल बाकी है। देखो गाइज रात हो चुकी है एंड आज हम लोग आ चुके हैं टिप्सन के घर के पास और यहाँ पर देखो एक पट्टी लगी हुई है do not cross की, क्योंकि गाइज इस घर के अंदर ना बहुत ज़्यादा चुड़ैल रहती थी और अब ना इसके अंदर एक बहुत बड़ी चुड़ैल रहती है। तो आज हम लोग इस घर के अंदर जाएंगे और टिप्सन के बचपन की एक बुक है, उस बुक को हम लोग लेकर वापस आएंगे। एंड गाइज यार टिप्सन ने बोला है कि इस घर के अंदर जो एक बुक रखी है ना उसको हमें खोलना नहीं है। तो गाइज हम लोग उस बुक को चुरा के ना सीधा टिप्सन के पास आ जाएंगे। तो रात काफ़ी हो चुकी है, फटाफट से हम लोग चलते हैं इस घर के अंदर। जैसे ही मैंने इस घर के अंदर एंटर किया ना तो मुझे वो बुक मिल चुकी थी और इसमें टिप्सन की काफ़ी सारी बचपन की फ़ोटोज़ थी। और ये क्या गाइज, ये कोई जेल है क्या? अरे यार शिट, मेरे को टिप्सन ने मना किया था बुक को खोलने के लिए और अब मैं ना गाइज यहाँ पे भाई कैद हो चुका हूँ। अब मुझे यहाँ से एक स्केप करना पड़ेगा गाइज। यहाँ पे वो चुड़ैल भी मेरे को मिल सकती है। और यार ये इतना बड़ा घर है गाइज, इसके अंदर मुझे पता भी नहीं यार कैसे कैसे स्केप करना है। बट टेंशन की कोई बात नहीं है गाइज, हम लोग इसको आसानी से स्केप करने वाले हैं। एंड यहाँ पे भाई ये घर जो है ना काफ़ी बड़ा है और यार इस घर के अंदर बहुत ज़्यादा अंधेरा है, बट यहाँ पे ना उस चुड़ैल ने ना लाइटें वगैरह जलाई हुई है। ओ भाई साहब यही थी वो चुड़ैल गाइस, शिट मेरे को इस चुड़ैल ने देख लिया यार, ये तो मेरे पीछे ही पड़ गई। अरे नहीं नहीं यार प्लीज़ छोड़ दे मेरे को, मैं यहाँ पे कुछ नहीं करने आया हूँ यार।
यहाँ पे जो भी आता है वो कभी वापस नहीं जाता है। <laughs>
लेकिन ये चुड़ैल हमें यहाँ पे ना भाई कभी भी नहीं पकड़ सकती, हम लोग यहाँ से ना स्केप करके ही जाएंगे। और ये मेरे पास में ना एक चम्मच मिला है और इस चम्मच का यूज़ करना है हमें एक घड़ी पे, बट वो घड़ी कहाँ है मुझे भी नहीं पता। पहले भी गाइज मैं इस घर के अंदर आया हूँ, बट मैं ना यहाँ से वो बुक ले जाना भूल गया था। तो आज हम लोग वो बुक लेके जाएंगे। ओ नो शिट यार गाइज, भाई साहब ये क्या थी भाई। गाइज आगे बढ़ने से पहले ना मैं आप लोगों को एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ जिससे आप लोग घर बैठे गेमिंग करके खेती बाड़ी से काफ़ी सारा पैसा कमा सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके आप लोग उसको डाउनलोड करो एंड उसके बाद आप लोग को मोबाइल लॉगिन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप लोग को रजिस्टर now पे क्लिक करना है, फिर मोबाइल नंबर एंड ओटीपी और एक छः नंबर का पासवर्ड बना के ना आप लोगों को यहाँ से कंफर्म करके लॉगिन कर लेना है, जिस पे ना गाइज आप लोगों को मिलेंगे हंड्रेड रुपीज़ फ्री। और यार डेली साइन इन करने पर आप लोगों को मिल जाते हैं छः रुपये। एंड गाइज आप लोगों को सबसे पहले इसमें पैसे ऐड करने पड़ेंगे, तो पे एट पे आके ना आप लोग देख सकते हो यहाँ सौ रुपये ऐड करने पे पंद्रह रुपये का बोनस और पाँच सौ रुपये ऐड करने पे आप लोगों को सौ रुपये का बोनस, एक हज़ार पे ढाई सौ एंड तीन हज़ार पे नौ सौ रुपये का बोनस। उसके बाद हैप्पी फार्मर गेम पे क्लिक करने के बाद ना गाइज आप लोगों को यहाँ पे ना भाई प्लॉट खरीदने पड़ेंगे, मतलब खेती के लिए ना आप लोगों को यहाँ पे ज़मीन खरीदनी पड़ेगी। तो मैंने चालीस पैसे में ना एक खेत खरीद लिया है और अब मैं उसके अंदर ना गेहूँ बोने वाला हूँ। तो चलो गाइज यहाँ पे ना मैंने गेहूं को बो दिया है, जिसकी कीमत थी अस्सी पैसे। और गाइज यहाँ पे ना दस घंटे बाद मेरे पास एक रुपये से ज़्यादा पैसे बन जाएंगे। और ऐसे ही ना गाइज हम लोग यहाँ पे बहुत सारे खेत खरीद करना, बहुत सारी खेती बाड़ी करके पैसे कमा सकते हैं। और यहाँ पे आप लोगों को डेली रिवॉर्ड भी कलेक्ट करने के लिए मिल जाता है। साथ में ही आप लोग यहाँ पे बहुत सारे लोगों को अपना दोस्त बनाकर उनके साथ खेल सकते हो और पैसा कमा सकते हो। जैसे कि गाइज यहाँ पे इतने सारे लड़के और लड़कियाँ दोस्त बन के ना काफ़ी सारे पैसे कमा लेते हैं। एंड पैसे कमाने के बाद आप लोग को विड्रॉल कैसे करने हैं, तो यहाँ पे देखो गाइज दो सौ रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक आप लोग डेली कमा के डेली के डेली विड्रॉल भी कर सकते हो। बट उसके लिए आप लोगों को अपना अकाउंट नंबर इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो चलो गाइस बता देता हूँ। देखो सबसे पहले account name and bank account number और आईएफएससी कोड डाल के ना आप डेली यहाँ से 200 से 10,000 तक विड्रॉल कर सकते हो। और ये क्या यार भाई साहब, इस चुड़ैल ने ना गाइस हम लोगों को फिर से लॉक कर दिया यार। अब मैं यहाँ से कैसे बाहर निकलूंगा, तो पहले देख लेता हूँ गाइस लॉक कौन सा लगा है। ओ ये क्या भाई, लॉक लगाना भूल गई वो चुड़ैल। चलो अच्छा हुआ गाइज उसको नहीं पता चला। और हम लोग अभी फिर से यहाँ पर ना भाई बाहर आ चुके हैं। एंड गाइज यहाँ पे ना भाई मेरे को एस्केप करने का सामान ढूंढना है, बट यहाँ पे ना वो जो चुड़ैल है बहुत ज़्यादा खतरनाक है यार। ये मेरे को एक यहाँ पे बहुत ही सड़ा हुआ सॉक्स मिला है, तो फटाफट से हम लोग इसको एक गेट पे लगाएंगे और वहाँ से वो गेट ओपन हो जाएगा। तो ये रहा वो गेट, फटाफट से हम लोग इस सड़ेले सॉक्स को यहाँ लगा देते हैं। एंड अभी नीचे चलते हैं गाइस। और यार चुड़ैल से बच के रहना पड़ेगा, बहुत खतरनाक है। एंड मेरे को क्रोबार भी यहीं पे मिल गया यार, ये बड़ा अच्छा है यार। चलो फटाफट से हम लोगों को सामान मिलता जाएगा ना, तो हम लोग यहाँ से एकदम एस्केप कर सकते हैं। तो गाइज अभी मेरे पास क्रोबार तो मुझे मिल ही गया है। फटाफट से हम लोग ऊपर जाते हैं एंड ऊपर जाने के बाद ना हमें एक सीक्रेट डोर मिलेगा जिसको हम लोग ओपन करने वाले हैं। तो फटाफट से ऊपर चलते हैं एंड देखते हैं गाइज, बस चुड़ैल यहाँ पे कहीं दिख ना जाए। तो यहाँ पे फटाफट से हम लोग इन पैनल को हटा के ना गाइज यहाँ से देखो ये रहा वो सीक्रेट डोर जो मैं आप लोग को दिखाने आया हूँ। और यहाँ पे हमें क्या क्या मिल सकता है, यहाँ पर एक भाई ये क्या है, यहाँ पे एक ड्राइंग है। और ओ भाई यहाँ पे हमें, मैं समझ गया गाइस क्या होने वाला है। फटाफट से हम लोग इसको उठाते हैं एंड हमें जाना है घड़ी के पास। और इस ड्राइंग से हमें यहाँ पर देख के ना गाइस टाइम सेट करना है इस घड़ी के अंदर। तो चलो गाइस फटाफट से हम लोगों ने जो टाइम देखा है उसको यहाँ पर कर देते हैं। और ये क्या, ओ भाई मैं एकदम से डर गया था गाइस, मुझे लगा यार इसके अंदर से भी कोई भूत निकल के आया है। बट यहाँ पे हम लोग को एक कौवे का पंख मिल चुका है, तो हमें इसका कहाँ यूज़ करना है वो भी मेरे को पता है। बट पीछे हमारी चुड़ैल लग चुकी है यार, इस चुड़ैल से मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया। लेकिन गाइज आज जब मैं इस घर से जाऊंगा ना, इस चुड़ैल को बहुत ज़्यादा बुरा मारूंगा। और यहाँ पे मेरे को इसको गुदगुदी करना है। और यार ये ना एक मॉन्स्टर का पैर है, इसके गुदगुदी करने से ना गाइज इसको हंसी आएगी और इसके मुंह के अंदर से ना एक हाथ नीचे गिर जाएगा जो मेरे को उठाना है। बट ये क्या यार, मेरे पीछे चुड़ैल आ गई। ओ नो भाई साहब, ये कहाँ से आ जाती है यार।
आज तू मेरे घर से बच के नहीं जा पाएगा बच्चा।
हाँ हाँ बुड्ढी चुड़ैल, तू मेरे को पहले पकड़ के तो दिखा। तो फाइनली गाइज अभी मैंने यहाँ से वो हाथ भी उठा लिया है जो कि गाइज मैंने इस मॉन्स्टर के मुंह से छुटवाया था। एंड गाइज ये जो मॉन्स्टर है ना गाइज, इसको ना भाई उस चुड़ैल ने पकड़ के रखा हुआ है। वो चुड़ैल जो है ना गाइज सारा का सारा काम मॉन्स्टर से ही कराती है। एंड फिलहाल हम लोग ऊपर जा रहे हैं और ऊपर हमें इस हैंड का यूज़ करना था एक बॉक्स को खोलने के लिए। तो ये रहा वो बॉक्स एंड यहाँ से हम लोग को देखते हैं क्या मिलने वाला है। और ये क्या कोई केसेट है गाइज, लगता है हमें मूवी वगैरह चलानी है या फिर भाई कोई सॉन्ग वगैरह चलाना है। तो चलो देख लेते हैं गाइज। मैंने इस गेम को पहले खेला था, पहले तो गाइज इस गेम के अंदर ना हमें एक सॉन्ग बजाना रहता था। तो यहाँ पर हम लोग इसको बजाते हैं एंड यहाँ पर हम लोग छुप जाते हैं और देखते हैं गाइज वो चुड़ैल यहाँ पे कब तक आती है।
और राणा जी मुझे माफ करना, गलती मारे से हो गई।
और फाइनली गाइज उस चुड़ैल को पता भी नहीं चला, वो गाने सुनने में ना इतनी ज़्यादा मगन हो गई थी कि भाई हम लोगों ने उसकी जादुई छड़ी यहाँ से चुरा ली है। और यहाँ पे ये क्या रखा है गाइज यार, ये तो एक ड्राइंग है और इस ड्राइंग में एक मंत्र लिखा हुआ है जो कि हम लोगों को इस छड़ी के साथ में यूज़ करना पड़ेगा। फटाफट से हम लोग ऊपर चलते हैं और यहाँ पे जो चुड़ैल है ना इसके पास एक चाबी है, तो फटाफट से करते हैं आबरा का डाबरा, यहाँ पे कौन पादरा।
अरे मुझे छोड़ दो, मैंने नहीं पाता, प्लीज।
देखा गाइज मुझे पता था ये चुड़ैल झूठ बोलेगी, इसलिए अब मैं इसके ऊपर दूसरा मंत्र लगाता हूँ, आधा पादा किसने पादा।
प्लीज मुझे माफ कर दो, मैं अपना जुर्म कबूल करती हूँ। हाँ मैंने ही पादा है।
और तू टकले तू क्या दिख रहा है, तेरे ऊपर भी मारू क्या कोई मंत्र, जा तुझे माफ किया सुथरी के। अभी हम लोग को नीचे जाना है गाइज और अभी तो हमें क्या क्या चीजें नहीं मिली है। हाँ हमें नहीं मिली है अभी तक क्या, हाँ बॉल, हाँ गाइज हमें अभी तक टेलीपोर्ट वाली बॉल नहीं मिली है। तो फटाफट से नीचे चलते हैं एंड यहाँ ये देखो गाइज ये रही वो टेलीपोर्ट वाली बॉल जिसको हम लोग ऐसे इधर उधर हिलाएंगे ना तो हम लोग इसकी दूसरी बॉल के पास पहुंच जाएंगे। तो देखो गाइज ये रही हमारे पास दोनों बॉलें एंड फटाफट से हम लोग इनको उठा के ना यहाँ पर डाल देते हैं। और यार इसके बाद अभी मेरे को दूसरी वाली बॉल भी उठानी है, कहाँ गई, तो फटाफट से उठा लेता हूँ। ये रही गाइज। अब मैं इसको जैसे ही इधर उधर हिलाऊंगा तो हम लोग एक नई जगह पर टेलीपोर्ट हो चुके हैं। ये रहे गाइज। और यहाँ आते ही मैंने एक कॉकी भी कलेक्ट कर लिया है। और ये क्या चीज़ है गाइज, अरे यार इसमें इतनी सारी ड्राइंग मिल जाती है। ओह हमें यहाँ पर एक छड़ी का यूज़ करने के लिए मिल गया है। इस पे एक मंत्र लिखा है गाइस, जिससे ना हम लोग पता है एक सांप को ना हम लोग बना सकते हैं रस्सी, जिसके पास एक चाबी रखी हुई है। तो फटाफट से हम लोग चलते हैं। मेन डोर की जो की है ना वो एक सांप के पास है और उस सांप को आज हम लोग ना अपने जंतर मंतर से बनाने वाले हैं रस्सी। चलो यार गाइस फटाफट से पहले हमें ऊपर जाना पड़ेगा और उस सांप को ढूंढना पड़ेगा। वो सांप ना गाइस सबसे ऊपर वाले फ्लोर पे था। तो चलो गाइस जल्दी जल्दी से चलते हैं। एंड यहाँ पे किधर गया यार वो सांप, दिखाई नहीं दे रहा। ओके तो ये रहा गाइज वो सांप। बकरा अच्छा होता है, खस्सी, सांप बदल के बन जाए रस्सी। ओ भाई साहब कितना गजब का मंत्र था ना गाइज। ये देखो यहाँ पे रस्सी बन गया वो जो सांप बैठा था। और फाइनली हमारे पास यहाँ पे एक चाबी आ चुकी है। तो फटाफट से हम लोग नीचे चलते हैं। एंड कहाँ पर है वो मेन डोर, वहाँ पे हम लोग इसको लगाने वाले हैं। और दो चाबी हम लोगों ने छीनी थी भाई उस चुड़ैल से। तो फटाफट से हम लोग पहले नीचे जाते हैं और चुड़ैल से भी वो चाबियाँ उठा लेंगे।
एंड मेन डोर किधर गया यार, मेरे को तो दिख भी नहीं रहा। ओके तो ये रहा वो मेन डोर और यहाँ पर तीन चाबियाँ लगने वाली है। तो फटाफट से गाइज हम लोग और भी चाबियाँ उठा के लाते हैं जो कि ऊपर रखी हुई है। तो फटाफट से ऊपर चलो यार गाइज। एंड यार अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, क्यों भाई? अरे क्या दिक्कत है यार वीडियो में, फटाफट से लाइक करो यार। मुझे पता है आप लोग ना भाई वीडियो को लाइक करना भूल जाते हो, बट कोई नहीं यार, मैंने आप लोग को याद दिला दिया है। तो फटाफट से आप लोग वीडियो को लाइक करो और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो। तो जल्दी से हम लोग यहाँ से एक और रून को उठा लेते हैं। एंड ये क्या भाई साहब चुड़ैल आ गई यहाँ पे फिर से।
रोप हीरो आज तो तू गया बेटे।
देख रहे हो गाइस कैसे हंस रही है ये नालायक चुड़ैल भाई साहब, इसकी हंसी से ना भाई बंदर भी नहीं डरेंगे और ये मेरे को डराने की बात कर रही है। तो फटाफट से देखते हैं और कहाँ गई यार ये चुड़ैल? ओए चुड़ैल किधर है तू? अबे बोल तो जा। देख रहे हो गाइस चुड़ैल इतना ज़्यादा डरती है मेरे से भाई, देख भी नहीं रही मेरी तरफ को, कहाँ गई आखिर? मुझे पता तो चले यार आखिर कहाँ पे गई है। ओ तू देख रहा है मेरे को, तेरी ऐसी तैसी तुझे बहुत मारूंगा सुतरी के टकले।
काश मैं बंधा हुआ ना होता तो आज इस रोप हीरो की टट्टी निकाल देता।
गाइज यार ये जो मॉन्स्टर है ना भाई, ये बिल्कुल भी बोल नहीं सकता, बेचारा बंधा हुआ है। इसको ना चुड़ैल ने यहाँ बांध के रखा हुआ है। तो यहाँ पे भी मेरे को लगाने है एक और की, तो फटाफट से मेरे को ऊपर जाना है। एंड वो चुड़ैल यार कहीं पे भी मिल सकती है, तो मैं ना गाइज इधर वाले रास्ते से जाऊंगा। बस यार मेरे को वो चुड़ैल ना मिल जाए यार, क्योंकि वो चुड़ैल ने अगर पकड़ लिया ना तो वो मेरे को फिर से बंद कर सकती है। फटाफट से मैं वो चाबी ढूंढ लेता हूँ यार, इधर देख लेता हूँ, इधर तो नहीं रखी, आखिर मिल भी तो नहीं रही। अबे तू ही बता दे यार।
मैं नहीं बताऊंगा।
तो कोई बात नहीं यार, मत बता मेरे को, मैं अब तुझसे पूछने वाला भी नहीं हूँ। गाइज वो मुझे पता है कहाँ रखी है वो ना भाई, मैंने चुड़ैल को जहाँ पे जंतर मंतर किया था ना उसी रूम में रखी हुई थी, बट अभी इधर दिख नहीं रही यार, कहाँ गई वो चाबी। ओके तो फाइनली गाइज हमें यहाँ पर एक और रून मिल चुका है और जिसको मैं चाबी बोलता हूँ उसका नाम है रून। एंड गाइज यहाँ से हम लोग अब फाइनली एस्केप कर सकते हैं। तो चलो गाइज फटाफट से यहाँ से एस्केप करते हैं। और फाइनली गाइज ये लो हम लोगों ने कर लिया भाई गेम से एस्केप। बट ये क्या यार, हम लोग तो दूसरे वाले गेट से गए थे और बाहर कौन से गेट से आए हैं। तो चलो छोड़ो, कोई बात नहीं यार, हम लोगों ने फाइनली गेम को कंप्लीट कर लिया है। एंड आज का गेम प्ले उम्मीद करता हूँ आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो प्यारा सा एक कमेंट और एक लाइक कर देना। मिलता हूँ न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय।